Hello student, welcome you all to a free learning platform CUET India powered by Let's Study India. Myself Subhashi और हम पढ़ रहे हैं हमारे biology का चैप्टर जो कि है evolution. पिछले लेक्चर की अगर बात करें, एक शॉर्ट टर्म रिवीजन की तरह अगर हम समझे तो हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की है। जैसे अगर स्टार्टिंग से बात करें तो evolution के टर्म में कितनी सारी थ्योरीज आई, उनके क्या आपके लिमिटेशंस थे, वो सारी चीज़ें भी हमने देखा। बेसिकली उनके फेल होने का क्या रीज़न था जो आपके एग्जाम में शायद पूछा जा सकता है, क्योंकि वही पॉइंट इंपॉर्टेंट है उसमें और कुछ नहीं। लिमिटेशंस अक्सर करके पूछा है तो आपको लिमिटेशंस पे थोड़ा ध्यान देना है। प्लस कौन से साइंटिस्ट ने कौन से थ्योरी को प्रपोज किया था, डार्विन का नाइनटीन सेंचुरी में क्या रोल था, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी। साथ में हमने पढ़ा था कि क्या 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 जैसे आपका केमिकल evolution की जो थ्योरी थी उसके बेसिस पे क्या उनके ऑब्जेक्ट यूज़ किए गए थे उस पर्टिकुलर थ्योरी को या उस पर्टिकुलर पार्ट को परफॉर्म करने के लिए जो एक्सपेरिमेंट हमारे एस एल मिलर साहब ने कंडक्ट कराया था उसमें क्या क्या चीज़ें उन्होंने यूज़ की थी और उनका रिजल्ट क्या आया था, ये एक पॉइंट याद होने वाला था। इसके अलावा हमने बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखी जिसमें आपको डेट याद रखनी है, एग्जैक्ट वैल्यू याद रखनी है, वो सारी चीज़ें आपकी इंपॉर्टेंट है। जैसे 20 बिलियन ईयर अगो यूनिवर्स हुआ था, उसके बाद अर्थ का फॉर्मेशन हुआ था 4.5 बिलियन ईयर अगो, तो ये सारी चीज़ें आपको डेट की वाइज याद रखनी है। अगर बात करें हम इस चैप्टर में नेक्स्ट चीज़ की, तो हमने देखा था नेचुरल सिलेक्शन की हमने कल बात की थी, ठीक है, कि नेचुरल सिलेक्शन का मतलब जो नेचर के थ्रू सिलेक्टेड है। इसके अलावा हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट कवर किया था जिसमें आपको होमोलॉगस और एनालॉगस ऑर्गन के बीच डिफरेंस समझ में आया था। बताया था हमने कि आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक पे सिर्फ और सिर्फ पूरा का पूरा फोकस रखना है इनके एग्जाम्पल्स पे। एग्जाम्पल सॉल्व करने का तरीका भी हमने क्वेश्चन के थ्रू बताया था कि अगर होमोलॉगस ऑर्गन है तो होमो का मतलब क्या होता है, सेम, लॉगस का मतलब ऑर्गन के बेसिस पे बात हो रही है, यानी उनका स्ट्रक्चर जो होगा वो सेम होगा। और दूसरी चीज़ अगर फंक्शन की बात करेंगे तो रिवर्स ऑर्डर में चलता है, अगर स्ट्रक्चर सेम है तो फंक्शन डिफरेंट होगा। ये बात होती है होमोलॉगस की। तो होमो का मतलब सेम, एक कोई चीज़ आपको पकड़ना है, चाहे आपको ऑर्गन के रिस्पेक्ट में पकड़ना हो चाहे आपको फंक्शन के रिस्पेक्ट में पढ़ना हो, लेकिन एक चीज़ पे ध्यान देना, दोनों चीज़ पे अगर ध्यान दोगे तो कंफ्यूजन क्रिएट होगी। तो होमो का मतलब सेम, सेम क्या है यहाँ पे स्ट्रक्चर, डिफरेंट क्या है इनका फंक्शन। ये बात होती है होमोलॉगस ऑर्गन की, जिसमें हमने एग्जाम्पल देखा था फोर लिम्ब ऑफ ह्यूमन का, वेल का, इन सब का स्ट्रक्चर, चीता का, ठीक है, बॉगनवेलिया और कुकुरबिटा में, बॉगनवेलिया में उनका थॉर्न जो कि स्ट्रक्चर जिसका सेम है लेकिन फंक्शन क्या है, अलग अलग है, ठीक है। कुकुरबिटा में उनका थॉर्न जो है ये सारी चीज़ें हमने देखी थी। साथ में हमने बात किया था एडॉप्टिव रेडिएशंस के बारे में, जो कि इंपॉर्टेंट टर्म है। उसके अलावा कन्वर्जेंट evolution किसे हम कहते हैं, अगर किसी एक पार्ट में वेरी वेरिएशन आता है, किसी एक बात चीज़ पे वेरिएशन आता है तो वो सिर्फ और सिर्फ एनालॉगस ऑर्गन है। लेकिन जब एक से ज़्यादा जगह वेरिएशन क्रिएट होता है तो हम उसे कहते हैं कन्वर्जेंट evolution. हमने बताया था होमो को एच डी से याद करना है, H for homologous organ and D for divergent evolution. इसी तरह A C for A for analogous organ and C for convergent evolution. इन दोनों की बातें हमने देखी थी और लास्ट क्लास कल की एंड की थी किस पे, हमारे प्लेसेंटल एंड मार्सुपियल मैमल्स के थ्रू। ठीक है, हमने बोला था इस पर्टिकुलर चीज़ पे आपकी एनसीईआरटी में एक चार्ट दिया है कि इनको प्लेसेंटल फॉर्म में क्या बोलते हैं, मार्सुपियल फॉर्म में क्या बोलते हैं। जैसे मोल को मार्सुपियल मोल, माउस को मार्सुपियल माइस बोलते हैं। तो इस फॉर्म में आपको याद होना चाहिए क्योंकि ऑप्शन में जब आएगा तो हो सकता है उनमें से सारे मार्सुपियल हो, एक कोई आपका प्लेसेंटल फॉर्म हो। तो उस पर अगर आपको ऑड वन टिक करने को आए या which one is placental form, अगर आपको सारी चीज़ें पता होगी तब जाके आप टिक कर पाओगे। ठीक, तो आज आगे बढ़ते हैं जिसमें हम पढ़ेंगे लेमार्क की थ्योरी। लेमार्क के रिस्पेक्ट में evolution की बात कैसे उन्होंने कंफर्म कराई है, आपको शायद जान के हैरानी होगी या आपने ट्वेल्थ में पढ़ा ही होगा किसी ना किसी टीचर के थ्रू, या आपने अगर मेरी वीडियो देखी होगी ट्वेल्थ क्लास की तो वहाँ पे हमने बताया था कि आपके जो जिराफ है वो जिराफ की गर्दन हमेशा से इतनी लंबी नहीं थी। या आपके जो स्नेक नॉर्मली देखा होगा स्नेक कहीं ना कहीं, ठीक है, तो स्नेक के पास पहले जैसे सेंटीपीड्स के पास पैर हाथ होते हैं ना, ढेर सारे लेग्स होते हैं, वैसे ही उनके पास भी लेग थे, लेकिन क्योंकि उनको उनकी कभी ज़रूरत पड़ी ही नहीं, कभी उसका यूज़ किया ही नहीं, वो तो जंगल खाड़ियों में रहते थे, तो रेंगते हुए हमेशा अक्सर करके क्या होता था, उनके लेग जो होते थे वो कटते गए झाड़ियों की वजह से, ठीक, और उनको उन लेग की वजह से दिक्कत भी होती थी क्योंकि यूज़ तो वैसे भी नहीं करते थे। तो एक टाइम जनरेशन आफ्टर जनरेशन बीतता गया और एक ऐसा टाइम आया जब उनके पास अब वो लेगलेस होते हैं, मतलब उनके पास पैर नहीं होता। सेम कंपैरिजन होता है हमारे जिराफ के साथ। जिराफ बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है जिसकी गर्दन ऐसे नहीं, वो डियर लाइक स्ट्रक्चर थे पहले, उनकी गर्दन हमेशा से इतनी लंबी नहीं थी, डियर लाइक स्ट्रक्चर थे, लेकिन क्योंकि कंपटीशन बढ़ा, रिसोर्सेज उतने ही अवेलेबल थे आसपास एनवायरनमेंट में, लेकिन क्योंकि कंपटीशन बढ़ रहा है, स्पीसीज बढ़ रही हैं, तो ऑब्वियस सी बात है आप ग्रासेस पे अगर डिपेंड होते हैं तो वो तो ख़त्म ही हो जाते हैं, हमेशा के लिए एक्सटिंक्ट हो जाते हैं। तो जब ग्रासलैंड से उन्होंने ट्रीज़ की तरफ बढ़ा तो ट्रीज़ नीचे नीचे के पत्ते तो खा लेते हैं, ऊपर ऑब्वियस सी बात है अगर आपको ऊपर से कुछ लाना है, हमारे पास तो हाथ पैर है, हम बाकायदा तोड़ के खा लेंगे, लेकिन उनके पास तो हाथ, उनको तो चारों हाथ पैर से चल रहे हैं। तो इसी बेसिस पे उन्होंने अपनी गर्दन का स्ट्रेच किया, गर्दन को हमेशा से स्ट्रेच करते करते, अब ये एक दो दिन की बात नहीं है, ये बहुत जनरेशन लिया है। फिर एक जनरेशन ऐसा आया जिसमें उनकी फाइनली गर्दन कैसी है, स्ट्रेच फॉर्म में हमें दिखने लगी, लंबी वैसे ही आने लगी। ठीक, अभी भी घरों में देखा होगा बच्चे जब छोटे होते हैं उनकी हाइट अगर जिस पेरेंट्स की हाइट के बेसिस पे अगर देखा जाए, हालांकि इसमें जेनेटिक का भी बहुत बड़ा रोल होता है कि अगर माँ बाप की हाइट कम है तो बच्चों की हाइट भी कम रहती है, इसमें कोई वो नहीं है। लेकिन कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि ग्रोथ के, ग्रोथ हार्मोन्स की वजह से या मेल न्यूट्रिशन के वजह से जो उन्हें न्यूट्रिशन वैल्यू चाहिए वो ना मिलने की वजह से उनकी हाइट कम रहती है। तो उस केस में देखा होगा मम्मी पापा लोग पकड़ के टांग देते हैं, लटकते रहो पाँच मिनट दस मिनट, ठीक। तो इस बेसिस पे क्या होता है, हालांकि इसमें थोड़ा सा वेरिएशन आता है, अगर कभी ऐसा आपके साथ हुआ होगा तो आपको पता होगा, बहुत ज़्यादा नहीं, ये नहीं सोचते हैं कि एक फीट अचानक से बढ़ जाएगी, ऐसा नहीं होता, एक आध सेंटीमीटर का वेरिएशन आता है सिर्फ, ठीक। तो Lamarck had said that evolution of life form had occurred but driven by use and disuse of organ. हमारी जो ऑर्गन का, जिस भी लोग कहते हैं ना, हम जिस पार्ट का जितना ज़्यादा, जैसे फॉर एग्जांपल हमारा ब्रेन, अगर हम सोचे समझे ना तो हमारे ब्रेन का कोई फंक्शन ही नहीं है, ठीक है, वो बेचारा ऐसे ही दिन भर पड़ा रहेगा। कुछ बच्चे होते हैं ना जिनको रट्टा मार वाली आदत होती है, इसीलिए हमने कहा है बायो को रटना है लेकिन समझ के रटना है ताकि हमारे ब्रेन का कुछ यूज़ हो, ठीक है। तो उस बेसिस पे अगर हम किसी पार्ट का जितना ज़्यादा यूज़ करते हैं या जिसका जितना डिसयूज़ करते हैं, मतलब यूज़ ही नहीं कर रहे हैं, वो पार्ट उस हिसाब के साथ इवॉल्व होती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे जिराफ के केसेस में उन्होंने अपने गर्दन का यूज़ ज़्यादा किया तो उसका evolution किस फॉर्म में हुआ, उनके गर्दन के फॉर्म में ही हुआ। वही चीज़ें बोल रहा है। Organs that are used more develop more, while that not used become vestigial after a period of time. Important line है, हम जिस ऑर्गन का जितना ज़्यादा यूज़ करेंगे वो उतना ज़्यादा क्या होगा, डेवलप होगा, नहीं तो एक टाइम के बाद ऐसा आएगा कि वो वेस्टिजियल ऑर्गन माना जाएगा, ठीक है, कि हमारी बॉडी में तो है लेकिन उसका कोई खास रोल नहीं है। अब आपका एक होमवर्क है, हालांकि हो सकता है आपको पता हो, नहीं पता होगा तो हम नेक्स्ट क्लास में से बताएंगे हमारी बॉडी में वेस्टिजियल ऑर्गन क्या है, ये आपका होमवर्क है। पता होगा तब तो बहुत अच्छी बात है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, नहीं पता होगा तो हम नेक्स्ट क्लास में से बता देंगे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं इसलिए हमने पूछा है। द कैरेक्टर्स और adaptation developed by organism during its life time is passed on to the progeny. वो अपने लाइफ टाइम, अपने जनरेशन के अकॉर्डिंग जो भी चीज़ें अडॉप्ट करते हैं, एनवायरनमेंट के थ्रू गेन करते हैं, वो उनके नेक्स्ट जनरेशन में भी जाता है। लेकिन एक शर्त है, हमारे पास ऑटोसोम और सेक्स क्रोमोसोम है, ठीक है, नो डाउट है, लेकिन अगर उनका वेरिएशन सेक्स क्रोमोसोम में देखने को मिलता है तभी वो नेक्स्ट जनरेशन तक पास आउट होंगे। ये जो लैमार्क की बात थी इस पे हंड्रेड परसेंट साइंटिस्ट एग्री नहीं कर रहे थे, क्योंकि बहुत सारी ऐसी कहानियाँ के थ्रू एक्सपेरिमेंट कराया गया, जैसे चूहों की टेल, जो चूहे होते हैं उनकी पूंछ कई जनरेशन तक काटी गई, तो हो सकता है कि ऐसा एक जनरेशन है जिसमें उनकी टेललेस पूंछ पैदा हो, क्योंकि चूहों को टेल का तो कोई काम है नहीं।
तो उस बेसिस पर उन्होंने कई जनरेशन तक उनको कट करते रहा, लेकिन ऐसा हमें देखने को मिला ही नहीं कि एक जनरेशन ऐसी है जहाँ पे चूहे बिना पूंछ के पैदा हों, ऐसा भी नहीं दिखा। हमारे कल्चर में लड़कियों के कान और नाक छेद दिए जाते हैं बचपन में ही, तो क्या कभी ऐसा हुआ है कि जब फीमेल पैदा हुई है, न्यूबॉर्न बेबी जब फीमेल हुई है, तो क्या पहले से उसके नाक और कान में पिंच पर्च होगा? ऐसा भी नहीं हुआ। तो यही चीज़ है कि अगर उनका वेरिएशन हमें सेक्स क्रोमोसोम पे थ्रू नहीं दिख रहा है तब वो, या सोमैटिक क्रोमोसोम के थ्रू नहीं दिख रहा है, तब हमें वो वेरिएशन आगे की जनरेशन में नहीं दिखेगा। ठीक है, तो ये चीज़ें हमें डिस्कस भी करनी है। फिलहाल he gave the examples of giraffe who in an attempt of forest leaves on tall trees had to adopt elongation of their neck. Lamarck ने किसका एग्जाम्पल लिया था? जिराफ का, कि जिराफ ने अपनी गर्दन को इतनी बार स्ट्रेच किया कि फाइनली एक जनरेशन ऐसी आई जिनमें उनके गर्दन कैसे थे, लंबे ही निकल के आए। ठीक है, as they passed on this acquired character for elongated neck to the succeeding generation, giraffe slowly over the years came to acquire long neck. ये कैरेक्टर उन्होंने क्या किया, generation to generation, generation to generation pass out करना शुरू किया, और फाइनली एक ऐसा टाइम आया कि जिराफ की गर्दन अब बच्चे यानी न्यूबॉर्न बेबी में ही उनकी गर्दन कैसी थी, स्ट्रेच फॉर्म में हमें या इलोंगेटेड फॉर्म में हमें देखने को मिल गई। ठीक, तो आपका क्वेश्चन इस पर्टिकुलर स्लाइड से क्या बनेगा, लमार्क ने क्या कहा था? तो लमार्क ने ये कहा था कि हम जिस पार्ट का, जिस बॉडी पार्ट का जितना ज़्यादा यूज़ करेंगे वो उतना ज़्यादा डेवलप होंगे, और जिसका कम यूज़ करेंगे एक टाइम के बाद वो क्या होंगे, या यूज़ ना करेंगे तो उनका वेस्टिजियल ऑर्गन के थ्रू वो हमारी बॉडी में पड़े रहेंगे। ठीक, और दूसरा उन्होंने किसका एग्जाम्पल लिया था, जिराफ का एग्जाम्पल। ठीक, नेक्स्ट है म्यूटेशन। म्यूटेशन का मतलब जो सडन वेरिएशन या सडन चेंज आ रहा है, ठीक, हमारे क्रोमोसोमल या जेनेटिक पैटर्न में। अब ये म्यूटेशन की वजह से ही क्या होता है, evolution, the cause of evolution. तो which one is the cause of evolution? Option में होगा वेरिएशन, म्यूटेशन या जनरेशन, ये सारी चीज़ें आपके ऑप्शन या नन ऑफ दीज या ऑल ऑफ एबव। तो वहाँ पे जो मेन कॉज है वो है क्या, म्यूटेशन। अगर म्यूटेशन नहीं होगा, म्यूटेशन से ही वेरिएशन होता है, लेकिन वेरिएशन बहुत स्लाइट सा चेंजेस होता है, वो आपके evolution में पार्टिसिपेट करने लायक का नहीं रहता। ठीक है, Hugo de Vries propose that mutation theory of evolution, he वो word on the evening primrose. Hugo de Vries ने म्यूटेशन थ्योरी ऑफ evolution पे काम किया, ठीक है, और उन्होंने किस किस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को एज एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया था, इवनिंग प्राइमरोज पे। ठीक है, He defined mutation as large heritable change occurring suddenly in the characteristics of a population. अब ऑब्वियस सी बात है, म्यूटेशन बता के तो होगा नहीं, या पहले से तो हमें पता नहीं होता, वो तो हो जाता है, बिल्कुल सडन सा चेंज है। तो it is a large heritable, heritable का मतलब जो एक से दूसरे जनरेशन में पास आउट होगा, occurring suddenly in the characteristics of the population. एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन में अचानक से कोई ऐसा वेरिएशन या ऐसा हमें चेंज देखने को मिल जाता है तो हम उसे नाम देते हैं म्यूटेशन। यानी वो पर्टिकुलर बंदा जो होगा या वो पर्टिकुलर जो ऑर्गेनिज्म होगा वो बाकियों से क्या होगा, डिफर होगा। ठीक है। According to him mutation caused speciation and called it as the saltation, that is a single step large mutation. Saltation की डेफिनेशन आती है। सॉल्टेशन का मतलब अगर एक ही स्टेप में बहुत बड़ा हमें क्या दिख जाए, म्यूटेशन दिख जाए, तो हम उसे बोलते हैं सॉल्टेशन। स्लाइट अगर म्यूटेशन होता है तो उसे हम नाम देते हैं वेरिएशन का। ठीक है, सॉल्टेशन और वेरिएशन के बीच डिफरेंस समझ में आया। अगर बहुत बड़ा हमें कोई म्यूटेशन दिख रहा है एक सिंगल स्टेप से, मान लो एक किसी हमें न्यूक्लियोटाइड के बेस पेयर में चेंजेस की और उसकी वजह से हमें कोई बड़ा रिजल्ट देखने को मिल गया, उसे हम नाम देंगे सॉल्टेशन का। लेकिन अगर छोटा मोटा वेरिएशन है तो उसे वेरिएशन की तरह ही हम देखते हैं। ठीक है, तो इन्होंने कहा था, किन्होंने, ह्यूगो डिवराइज ने, उन्होंने कहा था कि जो म्यूटेशन है इसकी ही वजह से क्या हो रहा है, स्पेशिएशन। स्पेशिएशन का मतलब कल की क्लास में हमने डिस्कस किया था, स्पेशिएशन मतलब फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीसीज या origin of new form of life. ठीक है, तो इन्होंने क्या क्या कहा था वो आपको याद होनी चाहिए। तो ह्यूगो डिवराइज ने ही म्यूटेशन के बारे में बताया था और म्यूटेशन ही क्या है, कॉज ऑफ evolution. अब म्यूटेशन के थ्रू आपको सॉल्टेशन भी पता होगा। सॉल्टेशन का मतलब single step large mutation. Experiment किस पे कंडक्ट कराया था इन्होंने, इवनिंग प्राइम रोज पे एक्सपेरिमेंट कंडक्ट कराया था। He differed from Darwin in the following ways. ये आपके क्वेश्चन के पॉइंट है। वो डार्विन से किन किन चीजों पे डिफर यानी किन किन चीजों पे डिसएग्री करते थे या अलग बात बोलते थे, वो चीज क्या है, de Vries mutation are random and directionless while Darwinian variation are small and directional. Number one point क्या है कि ह्यूगो डिवराइज ने जो म्यूटेशन का टर्म दिया था, क्या म्यूटेशन किसी पर्टिकुलर चीज में हो रहा है, किसी पर्टिकुलर पार्ट में होगा? नहीं, वो डायरेक्शनलेस है। ठीक है, और कैसा है, रैंडम। रैंडम का मतलब अचानक से होगा, जबकि डार्विन ने कहा वेरिएशन क्या होगा, छोटा सा होगा और वो क्या होगा, किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही होगा, हाथों में, पैरों में, यानी एक किसी डायरेक्शन में ही वो चलेगा। ठीक है, एक डिफरेंस आया। दूसरा difference, de Vries believed that such large single step mutation caused speciation, but evolution of Darwin is gradual and occur over a number of generation. हमारे ह्यूगो डिव्राइज ने कहा कि एक सिंगल, या जिसे हम कह रहे हैं सॉल्टेशन, ठीक है, सिंगल स्टेप लार्ज म्यूटेशन, जिसे हम पर्टिकुलरली नाम दे रहे हैं सॉल्टेशन। सॉल्टेशन की वजह से क्या हो रहा है, स्पेशिएशन। जबकि डार्विन ने कहा कि कोई नई स्पीसीज के फॉर्मेशन के लिए बहुत जनरेशन लग जाती है, लेकिन म्यूटेशन के थ्रू तो हमें ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। अब आपको समझ आ रहा है इन दोनों के बीच क्या-क्या डिफर कर रहा है। दोनों की बात किसी एक ही चीज़ को प्रूफ करने में लगी है कि evolution कैसे हुआ, लेकिन दोनों के कहने का तरीका क्या है, एक म्यूटेशन की बेसिस पे चल रहे हैं और एक वेरिएशन की बेसिस पे चल रहे हैं कि वेरी करते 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 थोड़ा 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 चेंजेस लाते लाते एक जनरेशन ऐसी आएगी जिसमें आपको एक नई ऑर्गेनिज्म मिलेगी। ये बात कहा है डार्विन साहब ने। लेकिन हमारे ह्यूगो डिव्राइज साहब ने कहा है कि ये जो म्यूटेशन है ये सिंगल स्टेप लार्ज वेरिएशन है, मतलब एक ही स्टेप में, यानी एक ही जनरेशन के बाद हमें कोई सडन सा वेरिएशन देखने को मिल जाएगा जिसकी वजह से किसी नई स्पीसीज का फॉर्मेशन हो जाएगा। Hardy Weinberg principle, most important concept of this part या दिस चैप्टर, ठीक है। हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल पे बहुत बार आपके क्वेश्चन आए हैं और बहुत ही आसान से हैं, अगर आपको समझ में आ गया तो आप इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। देखते हैं क्या है। This principle says that allele frequency in a population are stable and it's constant from generation to generation. किसी पर्टिकुलर फॉर्मेशन में जो एलील की फ्रिक्वेंसी होगी वो कैसी होगी, कांस्टेंट, यानी वो चेंज नहीं होगी, जनरेशन टू जनरेशन भी बीत जाए। अब मान लो आपकी बॉडी में जितने नंबर्स ऑफ एलील हैं, हमने यहाँ पे हालाँकि इंडिविजुअल की नहीं पॉपुलेशन की बात की है, लेकिन एक सपोज कर लो, क्या ये जनरेशन टू जनरेशन वेरी करता रहेगा या कांस्टेंट रहेगा? ऑब्वियस सी बात है कांस्टेंट रहेगा। तो इसी तरह जब कई सारे इंडिविजुअल्स होंगे, यानी एक पॉपुलेशन जब होगी तो उनमें भी एलील की फ्रिक्वेंसी क्या होगी, कांस्टेंट होगी, ठीक है। द जीन पूल यानी total numbers of gene and their allele in a population remains a constant. Same चीज बोल रहा है कि जो जीन भी होंगे वो भी कैसे होंगे, कांस्टेंट ही होंगे। This stability is called genetic equilibrium.
क्वेश्चन का पॉइंट बन गया, what is genetic equilibrium? It is the equilibrium, it is a part of population in which the gene pool and the allelic frequency remains constant over generation after generation. मतलब एक ऐसा टाइम या एक ऐसी पॉपुलेशन जहाँ पे जीन पूल यानी टोटल नंबर्स ऑफ जीन और एलिल और एलिल की फ्रिक्वेंसी दोनों कैसे होंगे, कांस्टेंट होंगे, भले ही कितनी भी जनरेशन बीत जाए। इसी को हम एक नॉर्मली वे में कहते हैं क्या, जेनेटिक इक्विलिब्रियम। जेनेटिक का मतलब जीन के बेसिस पे, इक्विलिब्रियम यानी constant position. Sum total of all the allelic frequency is one represented as p square plus 2pq plus q square is equal to 1, where p square is the dominating character, q square is the recessive character and 2pq is the hybrid character, जिनका सम कितना आएगा 1 के बराबर। और यही चीज बोलता है हमारा जेनेटिक इक्विलिब्रियम, जो कि आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल के थ्रू क्या चीज़ प्रूफ हुआ, तो आपको ये इक्वेशन याद रखनी है, P square plus two P Q plus Q square is equal to one, ठीक। अब आप कहोगे कि मैम हर जगह मैथ्स घुसा है, तो बेटा मैथ्स से आपका छुटकारा कभी नहीं मिल सकता। आपको वो बेसिक मैथ्स जो पढ़ाई गई है वो हर जगह यूज होने वाली है, ठीक है। Frequency of homozygous dominant genotype, frequency of heterozygous genotype and frequency of homologous recessive genotype. अब आपको यहाँ पे क्या याद रखना है, Q क्या है हमारा, रिसेसिव पार्ट के लिए यूज हुआ है, ठीक है। होमोजाइगस इसीलिए Q स्क्वायर है, तो होमोजाइगस है लेकिन रिसेसिव पार्ट है, जबकि P स्क्वायर क्या है, होमोजाइगस डोमिनेंट पार्ट, और यहाँ पे रिसेसिव और डोमिनेंट दोनों है, यानी ये कैसे हो गए, हेटेरोजाइगस, ठीक। तो यहाँ पे आपको दो चीजें देखनी, if there are only two alleles for a trait in a population, then दो एलील अगर सिर्फ है, एक डोमिनेंट और रिसेसिव, तो वहां पे क्या आएगा, p square plus two P Q plus Q square is equal to one का रेशियो आएगा। तो यहाँ पे आपके मेंडल साहब के जैसा ही चला है कि अगर पी स्क्वायर होगा तो इस पर्टिकुलर बंदे का कलर कैसा होगा, purple. Two P Q, P वाला डोमिनेंट कैरेक्टर है, यहाँ पे भी कैसा कलर होगा, पर्पल, और क्यू स्क्वायर में कलर कैसा होगा, पिंक, क्योंकि वो कैसा है, रिसेसिव पार्ट है। नेक्स्ट है disturbance in the genetic equilibrium is considered as the evolutionary change. ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपकी, अगर एनसीईआरटी साथ में पढ़ रहे होगे तो अंडरलाइन या स्टार कर लेना, ठीक है।
क्या कह रहा है कि अगर पर्टिकुलर किसी भी आपका एवोल्यूशनरी चेंज देखना है, हमने तो कहा कि जेनेटिक इक्विलिब्रियम का मतलब वहाँ पे एलिल और जीन पूल की फ्रिक्वेंसी का नंबर क्या होगा, हमेशा कांस्टेंट होगा। लेकिन ऐसा अगर हमेशा ही कांस्टेंट रहा तो वो कैसे evolution में पार्टिसिपेट करेगा, कैसे बाकियों से अलग दिखेगा। इसलिए अगर अलग दिखना है यानी अगर evolution होना है तो वहाँ पे क्या करना होगा, जेनेटिक इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करना होगा। ठीक है, five factors are known to affect the Hardy Weinberg principle. अब ये ऐसे पाँच फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से हार्डी विंगबर्ग प्रिंसिपल क्या होता है, अफेक्टेड होता है। क्यों अफेक्टेड होता है? क्योंकि ये पाँचों फैक्टर मिलके या इन पाँचों को अलग-अलग आप देखोगे तो इनके वजह से क्या होता है, उस पर्टिकुलर पॉपुलेशन की रेंज चेंज होती है। वो पाँच फैक्टर में माइग्रेशन, इमिग्रेशन, ऐसी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपके घर में हमेशा से चार लोग रहते हैं, अब कोई एक बंदा आके आपके घर में रहने लगा बिना आपके परमिशन के तो बुरा तो लगेगा, लेकिन अब ऑब्वियस सी बात है, जैसे कभी-कभी बिन बुलाए मेहमान होते हैं ना, वो आ जाते हैं और वो पड़े रहते हैं आपके घर में महीनों दो महीनों तक रहते हैं। ठीक है, तो ऐसे केसेस में अब आपके लिए वो ऑब्वियस सी बात है आपको बर्दाश्त करना है, क्योंकि हमारे जो कल्चर है वहाँ पे यही सिखाया जाता है कि मेहमान भगवान का रूप होता है, तो ऑब्वियस सी बात है आपको उनको अच्छे से ट्रीट तो करना पड़ेगा। अच्छे से ट्रीट करने का मतलब खाने पीने का सामान वगैरह सब कुछ देना होगा, लेकिन इसके वजह से क्या होगा, आपका टोटल जो भी घर का खर्चा होता था वो गड़बड़ होगा, इधर उधर शिफ्ट होगा, डिस्टर्बेंस आएगी। उसी बेसिस पे यहाँ पे भी हो रहा है, यानी पॉपुलेशन में कोई अचानक से बाहर से आ जाए या उस पॉपुलेशन से चला जाए, जिसकी वजह से क्या होगा, डिस्टर्बेंस क्रिएट होगा उस इक्विलिब्रियम पे। दीज आर जीन माइग्रेशन और gene flow, genetic drift, mutation, genetic recombination and natural selection. आपको ये पाँचों के पाँचों फैक्टर के नाम याद होने चाहिए। पहला है जीन माइग्रेशन या जीन फ्लो, दूसरा है जेनेटिक ड्रिफ्ट, तीसरा है म्यूटेशन, चौथा है जेनेटिक रिकम्बिनेशन एंड पांचवा है आपका नेचुरल सिलेक्शन। ठीक है, ये पाँच ऐसे फैक्टर है जिनके वजह से हमारा जेनेटिक इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब होता है। तो आपको ये फैक्टर के थ्रू, क्योंकि आपको एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो ये नाम एक्चुअल में आपको ऐसे ही याद होने चाहिए। ठीक है, एक एक करके जानते हैं what is gene migration. Migration का मतलब माइग्रेट करना, एक से दूसरे प्लेस को अपने चेंज करना। When migration of section of a population to another place and population occur, gene frequency change in the original as well as in the new population. मान लो इस पर्टिकुलर जगह वन टू थ्री फोर फाइव, पाँच लोग रहते थे और यहाँ पे इस पर्टिकुलर जगह में एक दो तीन, तीन लोग रहते थे। ठीक है, अब एक बंदे को क्या हुआ, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा लोग थे, कंजस्टेड एरिया हो रहा था, वो निकल के इस वाले पॉपुलेशन में जाके बैठ गया। मान लो ये वाला बंदा निकल के इस वाले पॉपुलेशन में जाके बैठ गया, तो ये वाला बंदा जब इस वाले पॉपुलेशन से निकल के इस वाले पॉपुलेशन में गया तो यहाँ पे वेरिएशन आया, जहाँ से निकला वहाँ पे भी वेरिएशन आएगा, और जहाँ पे गया वहाँ पे भी वेरिएशन आया, यानी वहाँ पे भी उनका जीन पूल और एलील की फ्रिक्वेंसी चेंज होगी। यानी ले दे के हम कहना क्या चाह रहे हैं कि जेनेटिक इक्विलिब्रियम चेंज होगा इन दोनों ही पॉपुलेशन की बेसिस पे। वही चीज़ हमारा कहलाता है जीन माइग्रेशन, यानी एक प्लेस से हट के दूसरे प्लेस पे चले जाना। ठीक, new genes alleles are added to the new population and these are lost from the old population. Obvious सी बात है, नई जगह जाके वो शिफ्ट हो रहा है तो दूसरी वाली जगह से क्या होगा, यानी पहली वाली जगह से वो पॉपुलेशन गायब हो गई, वो पर्टिकुलर इंडिविजुअल हटा है तभी तो नई जगह गया है। ठीक, there would be a gene flow in this gene migration happens multiple time. अगर ये जीन माइग्रेशन बार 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 हो, यानी रिपीटेड वे में होगा, तो इसे हम बोलेंगे क्या, जीन फ्लो। ठीक है, जीन फ्लो का मतलब फ्लो कर रहा है जीन, यानी एक से दूसरी जगह फ्लो करते हुए चला गया। तो माइग्रेशन और फ्लो में वहां पे सिमिलरिटी समझ में आई। माइग्रेशन का मतलब भी एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे चले जाना, फ्लो का भी मतलब एक से दूसरी जगह शिफ्ट हो जाना। ठीक है, तो जीन माइग्रेशन अगर बार बार होगा, कोई पर्टिकुलर बंदा अगर बार बार एक से दूसरी जगह चेंज होता रहेगा, तो उसे ही हम नाम देते हैं जीन फ्लो। ठीक, नेक्स्ट है हमारा जेनेटिक ड्रिफ्ट। जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या बोल रहा है? Random changes in the allele frequency offer the population occurring by chance constitute genetic drift. Random change in the allele frequency, यानी अचानक से कोई रैंडम सा चेंज आ गया किसमें, एलील की फ्रिक्वेंसी में। अब जिसकी वजह से क्या होगा, उस पर्टिकुलर पॉपुलेशन का जीन जेनेटिक में कुछ ना कुछ वेरिएशन आएगा, जिसे हम बोलते हैं genetic drift. The change in the allele frequency may become so drastically different that they form new species. ये चेंज कभी-कभी क्या होता है, बहुत ड्रास्टिक यानी बहुत भयंकर होता है, जिसकी वजह से किसी नए स्पीसीज यानी स्पेशिएशन का फॉर्मेशन हो जाता है। The original drifted population become the founder and the change in the phenotype and the genotype of the progeny constitute the founders effect. Founder effect किसकी वजह से होता है, तो जीनोटाइप और फिनोटाइप चेंज दोनों की वजह से होता है, यानी जीनोटाइप में भी चेंज आता है, फिनोटाइप में भी चेंज आता है, ये दोनों की ही वजह से क्या होता है, फाउंडर इफेक्ट कॉज होता है। मतलब क्या है कि आपका evolution जब हुआ, मान लो किसी की चेंज, किसी की पर्टिकुलर जीन्स में क्या हुआ, वेरिएशन आया, ठीक, उस वेरिएशन की वजह से कुछ नया ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन होता गया, तो वो ऑर्गेनिज्म का अगर आप देखो जीनोटाइप और फिनोटाइप दोनों ही वहाँ के पॉपुलेशन से क्या होगा, डिफर होगा। Microbial experiment show that pre-existing advantages mutations when selected will result in the observation of new phenotypes over few generation. This would result in the speciation. ये लाइन का कुछ खास मतलब नहीं है, ये आप स्पेशिएशन के बारे में जो पढ़े हो वही चीज़ बोल रहा है कि microbial experiment show that pre existing advantage यानी mutation when selected will result in the observation of few new genotypes. मतलब क्या है कि जब म्यूटेशन होता है तो म्यूटेशन की वजह से ऑब्वियस सी बात है उनके फिनोटाइप यानी फिजिकल अपीयरेंस में कुछ चेंज देखने को मिलेगा। अब ये चेंज कैसा होगा बाकी पॉपुलेशन से, ऑब्वियस सी बात है जब चेंज है तो डिफर तो करेगा, यानी वो पर्टिकुलर जो स्पीसीज बनी होगी वो स्पीसीज बाकियों से हटके दिखेगी, अलग दिखेगी। इसी चीज़ को उन्होंने कहा है क्या, जिसके वजह से स्पेशिएशन, यानी अगर फिनोटाइप में चेंज होता है तो वो किसका काम लेता है, स्पेशिएशन का। ठीक है, आप जेनेटिक मटेरियल को तो देख नहीं सकते, आप किसी पर्टिकुलर, आपको यहाँ पे एक डॉग और एक कैट दोनों को खड़ा करा दिया जाए तो आपको तो समझ में आएगा कि कौन सा डॉग है कौन सा कैट। क्यों? क्योंकि उन दोनों का ही क्या है, फिजिकल अपीयरेंस अलग-अलग है, दोनों की ही क्या है फिजिकल अपीयरेंस, यानी दोनों की स्पीसीज अलग-अलग है। आपको फॉर एग्जाम्पल डॉग, डॉग और वुल्फ दोनों का जीनस एक है, ये तो आपने पढ़ रखा है, वुल्फ और डॉग का जीनस एक ही है, लेकिन या आपको पता है ना टाइगर और कैट इन दोनों का भी जीनस एक ही है, ठीक है, फेमाइन जीनस ही है, लेकिन इन दोनों की स्पीसीज क्या है, अलग-अलग है, दोनों ही एक दूसरे से किस बेसिस पे डिफरेंट है, फिजिकल अपीयरेंस के फॉर्म में डिफरेंट है, जिसकी वजह से अगर फिजिकल अपीयरेंस में अलग होते हैं तब जाके किसका फॉर्मेशन हो रहा है, स्पेशिएशन का, यानी नई स्पीसीज का फॉर्मेशन हो रहा है। अगर सिर्फ जीनोटाइप में चेंज आ रहा है तो वो तो नई स्पीसीज कहलाएगी नहीं, क्योंकि वो डिक्टो हमारी जैसे दिख रही है। ठीक, जैसे ह्यूमन के हर पर्टिकुलर ह्यूमन में अलग-अलग वेरिएशन होगा जीन्स का, हर पर्टिकुलर ह्यूमन में अगर क्लोज्ड वन नहीं है, रैंडमली किसी भी बंदे को आप ले जा, ले आ दो फॉरेन से या कहीं से भी, तो उन दोनों की जीन क्या है, या हमारी और उनकी जीन अलग-अलग होगी, लेकिन क्या हमारे फिनोटिपिक में चेंजेस आ रहे हैं, उनके भी दो आँख होंगे, हमारे पास भी दो आँख हैं, उनके भी एक नाक होगी, हमारे भी, तो यहाँ पे स्पेशिएशन नहीं होगा। स्पेशिएशन तभी होगा जब तक, जब उनके फिनोटाइप में हमें वेरिएशन देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट है हमारा म्यूटेशन। म्यूटेशन का मतलब तो आपको पता ही है, random and occur at very slow rate. They create a considerable genetic variation for speciation to occur. Mutation होने की कुछ शर्त है, ये तो पहली चीज़ अचानक से होगा बिल्कुल, और दूसरा ये स्लो प्रोसेस है। स्लो प्रोसेस का मतलब धीरे धीरे इनमें वेरिएशन आपको देखने को दिखेगा, एकदम से अचानक से सिंगल स्टेप में हो रहा है, लेकिन प्रोसेस स्लो रेट का मतलब रेट इनका यानी म्यूटेशन का जो रेट है, ऑब्वियसली बात है हमारी जेनेटिक वेरिएशन में जब जेनेटिक जो भी हमारे न्यूक्लियोटाइड बेस पेयर है उनमें वेरिएशन या उनमें गड़बड़ी होती है तो वो म्यूटेशन का पार्ट लेता है। तो ये कैसा है, अब ये गड़बड़ी हमेशा जल्दी जल्दी तो होता नहीं है, स्लो रेट के साथ होता है, इसीलिए बोला गया है इनकी रेट हमेशा कैसी होगी, स्लो, लेकिन जो चेंजेस होगा वो कैसा होगा, रैंडम, ठीक है, अचानक से होगा। नेक्स्ट है हमारा recombination. New combination of genes occur due to the crossing over in the meiosis during gametogenesis. Recombination कब होता है? जब गैमेट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। गैमेट के फॉर्मेशन के टाइम कौन सा सेल डिवीजन होता है, तो वहां पे हमने बताया था क्योंकि क्रोमोसोम नंबर्स को हाफ होना है तो वहां पे डिवीजन होता है मियोसिस का, ठीक है। लास्ट है हमारा नेचुरल सिलेक्शन। अब ये नेचुरल सिलेक्शन आपका सबसे इंपॉर्टेंट है इन पांचों फैक्टर में। पांचों फैक्टर की बेसिस पे आपको नाम पहली चीज़ तो याद रखना है और बाकी सारी चीज़ों की बेसिस पे आपको थोड़े थोड़े एक एक लाइन याद रखना है। लेकिन नेचुरल सिलेक्शन के टाइप्स और एक्चुअल में नेचुरल सिलेक्शन का मेन वर्ड क्या है, मेन इनके मीनिंग क्या है, उस पर फोकस करना है। तो natural selection is the most critical evolutionary process that leads to the change in the allele frequency and promote adaptation as a product of evolution. सबसे ज़्यादा क्रिटिकल एवोल्यूशनरी प्रोसेस है हमारा नेचुरल सिलेक्शन, क्योंकि हमें नेचर के अकॉर्डिंग सेलेक्ट किया जा रहा है, यहाँ हमारे बस में कुछ नहीं है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, एलील की फ्रिक्वेंसी ऑब्वियस सी बात है, ये पांचों किसकी फ्रिक्वेंसी चेंज कर रहे हैं, एलील के ही फ्रिक्वेंसी चेंज कर रहे हैं। और प्रमोट एडॉप्टेशन, एडॉप्टेशन हो रहा है मतलब अगर आप नेचर के थ्रू अपने आप में एडॉप्टेशंस ला पा रहे हो तब तो आप सर्वाइव कर पाओगे, नहीं तो एक्सटिंक्ट हो जाओगे। वही चीज़ बोल रहा है। Natural selection process depends upon the traits and favor the produce one of the three following effect. अब ये इफेक्ट, तीन इफेक्ट क्या क्या है, मान लो फॉर एग्जाम्पल हमने एक लाइन खींची, ठीक है, इस लाइन को हम मोटा करते गए, थोड़ा थोड़ा थिक करते गए, थोड़ा थोड़ा सा हर लाइन को क्या करते गए हम, थिक करते गए।
अगर आपको देखने के लिए, अगर आपसे ऑब्जर्व करके पूछे कि सबसे पतली लाइन, हम यहाँ पे नाम लिख दे रहे हैं A B C D and E, ठीक है। आपसे बोले सबसे पतली लाइन कौन सी है, तो ए वाली लाइन सबसे पतली है, सबसे थिन है, और ई वाली लाइन क्या है, सबसे ज्यादा थिक है। यानी अगर आपसे कहे मोस्ट थिनेस्ट और मोस्ट थिकेस्ट कौन सी है, तो ए क्या है, सबसे थिन है, ई क्या है, सबसे थिक है। अगर आपसे इन दोनों के बीच का पूछे तो बीच का हमारा क्या आ रहा है, सी, जो ना बहुत ज्यादा थिक है ना बहुत ज्यादा थिन है। अब हम बात करते हैं ये नेचुरल सिलेक्शन के क्या मेन तीन फॉलोइंग इफेक्ट है। पहला है स्टेबलाइजेशन। स्टेबलाइजेशन बात करता है मीन कैरेक्टर का। मीन कैरेक्टर का मतलब वो कैरेक्टर सेलेक्ट होंगे जो क्या होंगे, बीच के होंगे, ना बहुत ज्यादा पतले ना बहुत ज्यादा मोटे। यानी यहाँ पे हम बात कर रहे हैं सी वाले पार्ट की, जो कि बहुत ज्यादा ना पतला है ना बहुत ज्यादा मोटा है। तो नेचर ने किसको सेलेक्ट किया है, मीन वाले पार्ट को, ठीक। डायरेक्शनल, डायरेक्शनल किसको चेंज करता है, डायरेक्शन के बेसिस पे जो आगे बढ़ता रहता है। तो आगे कौन बढ़ा है, ए वाला तो पीछे बैठ गया, आगे कौन बढ़ा है, हमारा ई वाला पार्ट, ठीक है। ये चेंज सेलेक्ट होगा किसके थ्रू, डायरेक्शनल चेंज के थ्रू। चीजें समझ में आ रही है। आपके स्टेबलाइजेशन में मीन वैल्यू को सेलेक्ट करता है, यानी बीच का पार्ट, ना बहुत ज्यादा आगे का है ना बहुत ज्यादा पीछे का है, बीच में आता है वो, वो होता है हमारा स्टेबलाइजेशन चेंज। डायरेक्शनल चेंज का मतलब जो आगे सबसे आगे बढ़ा है वो वाला पार्ट, यानी ई वाला पार्ट हमारा है डायरेक्शनल चेंज। और लास्ट हमारा आता है डिसरप्शन चेंज, जिसमें आपको क्या सेलेक्ट किया जाता है, सबसे कम वाला और सबसे ज्यादा वाला, ठीक है। More individual acquire peripheral character value at both ends of the distribution curve, यानी दोनों एंड से एक एक को उठा के, सबसे थिन वाले को भी सबसे थिक वाले को भी, दोनों एंड से हम उठाते हैं, वहां पे आता है आपका डिस्ट्रप्टिव चेंज, ठीक है। तीनों में डिफरेंस समझ में आया। स्टेबलाइजेशन में मीन वाले को यानी बीच वाले को, आपके डायरेक्शनल चेंज में सबसे आगे वाले को यानी जो सबसे नया इवॉल्व होके आया, और आपके डिस्ट्रप्शन वाले में जो दोनों एंड पे प्रेजेंट होंगे, सबसे कम वाले को भी सबसे ज्यादा वाले को भी। ये है आपके इन तीनों के ग्राफ। अब आपको ग्राफ समझ में आया। ये पर्टिकुलर किसी एक पार्ट में हमने क्या लिया, numbers of individual with phenotype, ठीक। अब फिनोटाइप यहाँ पे मीन वैल्यू पे आ रहा है, मीन वैल्यू किसको डिफ्रेंशिएट कर रहा है, जो कि हमारा स्टेबलाइजिंग करेगा। यहाँ पे peak shift to one direction, one direction मतलब आगे की तरफ शिफ्ट हो रहा है, और यहाँ पे टू पीक्स फ्रॉम द, तो यहाँ पे कौन सा पार्ट हो रहा है, एक डायरेक्शन में जा रहा है, यानी यहाँ पे डायरेक्शनल।
यहाँ पे क्या है, स्टेबलाइजिंग, और यहाँ पे क्या है, डिस्ट्रप्शन। तीनों के बीच डिफरेंस समझ में आए? यहाँ पे दोनों एंड को हमने लिया है इसलिए डिस्ट्रप्शन का पार्ट, यहाँ पे आगे वाले डायरेक्शन में हमने बढ़ रहा है इसलिए डायरेक्शनल चेंज का पार्ट है, और यहाँ पे स्टेबलाइजिंग का पार्ट है क्योंकि हमने क्या देखा है, मीन वैल्यू को देखा है। ठीक, ग्राफ याद होना चाहिए कौन सा किसका ग्राफ है। नेक्स्ट है हमारा evolution इन एनिमल्स। अब हमारा जो मेन टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, जहां से आपके सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनने वाला टॉपिक है, वो है हमारा evolution of animals, evolution in plant and evolution in human beings. इसके लिए परेशान एकदम नहीं होना है, बहुत अच्छी सी ट्रिक्स है, उस ट्रिक को फॉलो करिए। हालांकि वो ट्रिक जब आप खुद से बनाए होते हो तो आपको याद जल्दी हो जाता है, जब किसी और की बनाई हुई ट्रिक्स को फॉलो करते हो तो तीन बार चार बार आपको रिवीजन करना पड़ेगा, तब जाके आप याद कर पाओगे। अब ऐसा नहीं मतलब है ट्रिक्स हम क्यों बनाते हैं, क्योंकि हमें बहुत सारी बड़ी-बड़ी चीज़ों को जब शॉर्ट वे में याद करना होता है तो हम ट्रिक्स का फॉर्म लेते हैं। अब पता चला आप वो ट्रिक्स ही भूल गए तो सारी चीज़ें तो वैसे भी भूल जाओगे। तो उस पर्टिकुलर ट्रिक को याद करने का तरीका आपको खुद अप्लाई करना होगा। दिन, एक दिन में एक बार बस रिवीजन कर लो, रात में सोने से पहले बस एक बार पेजेस पलट के उसको रिवाइज करके देख लो, ताकि वो कुछ टाइम तीन बार चार बार जब आप रिवाइज कर लोगे तो अपने आप पांचवें दिन से वो दिमाग में रहना शुरू हो जाएगा। ठीक है, history of evolution in animal. अगर हम बात करें इनके चार्ट की, पहले तो वही देख लेते हैं, ये है। ठीक है, इसकी ट्रिक क्या है? अगर आप बात करो ट्रिक्स की तो ट्रिक्स के बेसिस पे आपको याद रखना है, यहाँ पे आपको ट्रिक्स की बेसिस पे Carboniferous, Permian, Triassic, Jurassic, Cretaceous, Tertiary and Quaternary. ठीक है, कार पर तेरह, ठीक है, जोर, कार पर तेरह जोर लगा तो क्या होगा, कार क्रैक हो गई। ठीक है, तो क्रिटेशियस से क्या याद रखना है, क्रैक। ठीक, तो टी आर से टी आर यानी टर्शरी है, टर्शरी से तो क्यूटेनरी, क्यूटेनरी का मतलब टूट गया, टूट गया तो क्यूट गया। ठीक है, थोड़ा सा तोतली, तोतली भाषा में याद करना है, इस फॉर्म में आप पे याद रखना है। तो चाहो तो आप सिंपली भी सी पी टी, ठीक है, जे सी टी क्यू टी, ये आपको थैंक यू से भी याद करना है।
चाहो तो वैसे ही याद कर लो। आपको जिस फॉर्म में हमने एक से कई ज़्यादा ट्रिक्स के फॉर्म में बनाई हुई है, आपको जो चीज़ अच्छी लगे जिसके थ्रू आपको जल्दी याद हो जाए वो ट्रिक अप्लाई कर लो, ठीक है। सबसे ऊपर हमारा थैंक यू यानी टर्शरी देन क्वाटर्नरी, ये तो वैसे भी याद हो जाएगा, इसमें आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। ये आपके प्लांट का है, प्लांट वाले डायग्राम का। यहाँ पे आपको सबसे आसान से ट्रिक मिलेगी P M C, chemistry maths physics, ठीक है। मेन सब्जेक्ट यही होते हैं, biology तो हम पढ़ ही रहे हैं तो उसको हम हटा दे रहे हैं, जो हम पढ़ रहे हैं उसको हम हटा दे रहे हैं। बचता क्या है हमारा, फिजिक्स मैथ्स एंड केमिस्ट्री। यहाँ पे आपको वन टू थ्री फोर चार लोग मिलेंगे, Permian, Carboniferous, Devonian and Silurian. इसी तरह एम वाले में मीजोजोइक एरा में आपको क्या मिलेंगे, तीन लोग, Cretaceous, Jurassic and Triassic. Finally आपके सीनोजोइक एरा में दो लोग मिलेंगे, क्वाटर्नरी एंड टर्शरी, ठीक। तो फोर थ्री वन ऐसे रेशियो चल रहा है, P four M three C two, four three two का पार्ट यहाँ पे याद रखना है। अब आएगी बात याद करने की इन सबको, तो जब हम इस पर्टिकुलर स्लाइड को डिस्कस करेंगे अच्छे से तो वहाँ पे हम ट्रिक बताते जाएंगे। फिलहाल अभी जो बताया आपको उस पर ध्यान रखना है। तो हिस्ट्री ऑफ evolution की अगर हम बात करें एनिमल्स के थ्रू, तो एनिमल्स में कैसे हुआ है, अबाउट 2000 मिलियन ईयर अगो, आज से लगभग कितना, 2000 साल मिलियन पहले, मिलियन ईयर पहले, यानी Maya, first cellular form of life appeared on the earth, ठीक है, पहली cellular form of life earth पर आई। Slowly single celled organism become multi cellular life form. धीरे धीरे ये सिंगल सेल क्या हुए, इवॉल्व होते गए, इवॉल्व होते गए और किस में चेंज होते गए, मल्टी सेलुलर लाइफ फॉर्म में चेंज होते गए। By the time of 500 Maya invertebrates were formed and active. सबसे ज्यादा इनवर्टिब्रेट्स कब पाए गए, आज से लगभग 500 मिलियन ईयर पहले, ठीक है। इनवर्टिब्रेट्स सबसे ज्यादा पाए यानी एक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट थे। Jawless fish probably evolved around 350 million year ago. आज से लगभग 350 मिलियन ईयर अगो पहले क्या पाए गए हमारे जॉलेस फिश। अब आपको यहाँ पे याद रखना है इनका डेट, यानी कितने साल पहले पाए गए। तो इनवर्ट सॉरी वर्टिब्रेट्स, आपके जो इनवर्टिब्रेट्स हैं ये एक्टिव कब थे, आज से लगभग 500 मिलियन ईयर पहले। जॉलेस फिश कब पाए गए हमारे, 350 माया, ठीक है, माया मतलब मिलियन ईयर अगो, ठीक।
फर्ड विद द स्नॉट, जो फिश है जिसके पास स्नॉट यानी आगे की तरफ मुंह क्या होगा, बाहर की तरफ होगा। Are strong fins could move to the land and go into the water. मतलब क्या है, ऐसे फिशेस आए गए जो लैंड पे भी सर्वाइव कर रहे थे और वाटर में भी रहना जानते थे। नेक्स्ट है द सिलोकैंथ और lobe fish were the ancestor of modern day frog and salamander. Important line है। आज हम जो फ्रॉग और सैलामेंडर देख रहे हैं उनका एंसेस्टर कौन है, लोब फिश, जिसको हम बोलते हैं सिलोकैंथ, ठीक है। The amphibians evolved into the reptiles. They lay thick shelled egg which do not dry up in the sun, unlike those of amphibians. Amphibians क्या है? एम्फीबियन उन्हें कहते हैं जो लैंड और वाटर दोनों में सर्वाइव करना जानते हो। तो एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स की अगर आप एग की बात करो तो रेप्टाइल्स के एग कैसे होते हैं, थिक शेल्ड होते थे, जबकि एम्फीबियंस के एग कैसे होते हैं, थिन शेल्ड के होते हैं, ठीक। नेक्स्ट है हमारा in the next 200 million year so reptiles are different shapes and size dominating on the earth. हमारे अर्थ पे आज से लगभग कितना 200 मिलियन ईयर, आज से लगभग 200 मिलियन ईयर पहले रेप्टाइल्स ऐसे पाए गए जिनका डिफरेंट शेप, अलग-अलग शेप के थे और डोमिनेटिंग ऑन द अर्थ। ये आपका क्वेश्चन का पॉइंट है अगेन, जो जिसपे हम आप इसको स्टार बना रहे हैं वो पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। रेप्टाइल्स कब डोमिनेट की है अर्थ पे, तो आज से लगभग 200 मिलियन ईयर पहले या माया, ठीक है। Some of these land reptiles went back into the water to evolve into fish-like reptiles probably 200 million year ago, जिसमें आपको नाम रखना है याद इच्थोसॉर्स का, ठीक है, इनका नाम आपको याद रखना है। मतलब क्या रहा है कि रेप्टाइल्स तो आ गए, डोमिनेट भी कर दिए, यानी डोमिनेटिंग का मतलब मैक्सिमम इनकी स्पीसीज आ गई हमारे अर्थ पे। अब इनमें से क्योंकि रेप्टाइल्स कहाँ से इवॉल्व हुए थे, एम्फीबियन से इवॉल्व हुए थे, तो कुछ ऐसे रेप्टाइल्स थे जो वापस कहाँ चले गए, पानी में, और वहाँ पे उनका evolution किसके फॉर्म में होता गया, फिश के फॉर्म में। और कुछ ऐसे रेप्टाइल्स भी आए जो प्रॉपरली कहाँ पे लैंड पे ही रहने लगे, फिर धीरे-धीरे उनका evolution होता गया और अलग-अलग स्पीसीज का फॉर्मेशन होता गया। तो आपको फिश लाइक रेप्टाइल्स में एग्जाम्पल याद रखना है, ठीक, जो लगभग कितने मिलियन ईयर अगो आई है, 200, ठीक। अब आपको ये लर्न कैसे होगा, तो आपको लर्न करने का तरीका हमने बताया है। कॉपी और पेन साथ में लेके बैठिए, डेट रखिए और डेट में किसका सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग था या उस डेट पे क्या हुआ था वो इंसिडेंट्स लिख लीजिए, क्योंकि इस चैप्टर में मेन आपका एनसीईआरटी से बाहर कुछ नहीं पूछेगा, क्योंकि ये चैप्टर की एनसीईआरटी ही हमारी सब कुछ है, उससे बाहर यहाँ पे कुछ नहीं आने वाला। लेकिन वो एनसीईआरटी शर्त यही है कि आपको अच्छे से तैयार होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करें अगर 65 million year ago. Important line, dinosaur suddenly disappeared. Dinosaur extinct कब हुए? आज से लगभग 65 million year ago from the earth, while some small size reptiles of that era still exist today. मतलब क्या है, सिर्फ डायनासोर की जो प्रजाति थी वो आज से लगभग 65 मिलियन ईयर पहले क्या हो गई, एक्सटिंक्ट हो गई। लेकिन उस पर्टिकुलर एरा में जो छोटे मोटे थोड़े थोड़े जो जानवर थे, छोटे मोटे से जो बाकी जानवर थे, वो आज भी हमारे रह रहे हैं, मतलब आज भी एग्जिस्ट कर रहे हैं, उनका कोई एक्सटिंक्शन नहीं हुआ है। इसीलिए ना डायनासोर की अगर हम कि भूकंप आया होगा अर्थक्वेक के बेसिस पे या स्टॉर्म्स के बेसिस पे, तो पूरी की पूरी प्रजाति को हटना चाहिए था, तो सिर्फ डायनासोर कैसे छट के हट गए? तो इसीलिए ना अभी भी ये क्या है, क्वेश्चन मार्क की तरह ही है, ठीक। तो मे बी यहीं पे यार नाम आता है हमारा नेचुरल सिलेक्शन का, कि मे बी नेचर के थ्रू वो डायनासोर क्या हुए, सेलेक्ट नहीं हो पाए, इसलिए उनकी स्पीसीज पूरी गायब हो गई। When reptiles came down, mammals took over this earth. अब जैसे जैसे रेप्टाइल्स, क्योंकि रेप्टाइल्स डोमिनेटिंग तो थे, लेकिन जैसे जैसे उनकी पॉपुलेशन थोड़ी थोड़ी सी कम होते गए, वो फिर कौन सबसे आगे आ गया, हमारे मैमल्स। यानी जैसे रेप्टाइल्स का नंबर कम हुआ या उनकी स्पीसीज में कमी आई, वैसे ही किसका evolution स्टार्ट हो गया, हमारे मैमल्स का। Due to continental drift, when South America joined North America, many mammals of South America resembling horse, hippopotamus, bear, rabbit, etc. were overridden by North American fauna. जब नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका ये दोनों के बीच मतलब मिलाप, ठीक है, होना शुरू हुआ, तो कुछ ऐसी स्पीसीज कहाँ की थी जो साउथ अमेरिका की थी, और वो स्पीसीज किसकी थी, हॉर्स की, हिप्पोपोटामस, रैबिट, ठीक है, बियर, इन सब की जो स्पीसीज थी वो ओवर रिडन होने लगी। किससे? नॉर्थ अमेरिका से, क्योंकि नॉर्थ अमेरिका की जो स्पीसीज थे ऑब्वियस सी बात है ओवर रिडन होने लगी, मतलब नॉर्थ अमेरिका वाले ज़्यादा ताकतवर होंगे, तभी तो ओवर रिडन कर रहे हैं। ये चीज़ आपको याद रखना है, कौन किसके वजह से ओवर रिड हुआ है ये। Australian land mass remain isolated and remained isolated and post mammals of the Australia survived because of the lack of competition from any other mammals. अगर ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल की आप बात करो तो वो सर्वाइव क्यों कर पाए, क्योंकि जो प्लेसेंटल फॉर्म थे और जो मार्सुपियल थे दोनों ही कहाँ के थे, ऑस्ट्रेलिया के थे। तो ऐसा कोई खास कंपटीशन उनके वजह से नहीं हुआ, क्योंकि दोनों एक ही ग्रुप से आए थे, एक ही जगह से सर्वाइव कर रहे थे, तो दोनों में ऐसा कोई खास वेरिएशन नहीं था। लेकिन साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका के बीच दोनों, क्योंकि एक साउथ पार्ट से एक नॉर्थ पार्ट से, ठीक है, तो दोनों के बीच एक बहुत बड़ा वेरिएशन क्रिएट हो रहा है, क्योंकि दोनों का ज्योग्राफिकल एरिया क्या है, बिल्कुल डिफरेंट था, जिसकी वजह से कंपटीशन स्टार्ट हुआ और फाइनली जो नॉर्थ वाला था वो साउथ वाले को ओवररिडन कर दिया।
अब आपको याद रखना है ये पूरा का पूरा चार्ट। इसको चार्ट को आपको डेट याद रखने के लिए घबराना बिल्कुल नहीं है। आपको एक स्टार्टिंग नंबर याद रखना है 350, 350 मिलियन ईयर अगो माया। अब इनमें से 50-50 आपको घटाते जाना है, 300, 250, 200, 150, 100, 50 एंड 0। यानी अगर आपको बोले कार्बोनिफेरस कब से कब तक था, तो ये 300 से 350 मिलियन ईयर पहले था। परमीनियम कब से था? 300 से 250 मिलियन ईयर अगो। ट्राइएसिक कब था? 250 से 200 मिलियन ईयर अगो। ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है। अब आपको नाम याद करना पड़ेगा। नाम के लिए सोरोप्सिड और सैनेप्सिड ये कब इवॉल्व हुए वो चीज़ें आपको याद रखनी है। तो साई एस वाई आ रहा है ना, वाई का मतलब ऑब्वियस सी बात है इसके पास एस ए है, इसके पास एस वाई है। अगर आप अल्फाबेटिकली ऑर्डर में देखो तो इसके पास वाई यानी सबसे लास्ट का है, तो सबसे लास्ट का क्या होगा? जब ऑब्वियस सी बात है वो क्या होगा, सबसे लास्ट में प्रेजेंट होगा। लास्ट को लास्ट से रखो। वाई क्या है, ए के लास्ट में आ रहा है, ठीक है, ए के बहुत बाद आ रहा है, तो सबसे पहले बाद में कौन, बाद का मतलब पीछे से हमें स्टार्ट करना है। तो अगर ऊपर से नीचे आप आओ तो सबसे बाद में क्या है, कार्बोनिफेरस, इसलिए वहां पे क्या आए हमारे सिनेप्सिड। परमियम में आपके आए हैं सोरोप्सिड, ठीक है, सोरोप्सिड। इसके बाद पॉलीसोरस। सोरोप्सिड ने ही किसको आपके इवॉल्व किया है, पॉलीसोरस को, जिसकी वजह से थीकोडॉन्ट आए हैं। और थीकोडॉन्ट ने किसका evolution किया, हमारे जितने भी मैमल्स हैं उनका, ठीक है। सिंपली बस इतना चीज़ याद रखना आपको, इससे बाहर कुछ नहीं पूछेगा। अगर आपसे पूछ ले कि हमारे डायनासोर किस पर्टिकुलर पीरियड में सर्वाइव कर रहे थे, तो जुरासिक, आपकी मूवी बनी हुई है ना जुरासिक पार्क, जिसमें आपको डायनासोर की वजह पे, क्योंकि वो उनका ही लाइफ टाइम चल रहा था, उनका ही पूरा का पूरा ग्रुप उस टाइम बिलोंग हो रहा था, जी रहा था, ठीक है। सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग कैरेक्टर उस टाइम डायनासोर के कब थे, जुरासिक एरा में। तो वो चीज़ आपको याद रखना है। एक्सटेंड कब हुए हैं ये, ट्राइएसिक के एरा में। ट्राइएसिक से क्रिटेनियस पीरियड, इसीलिए बीच में रखा है ना। लेकिन अगर आपसे पूछेगा टाइम पीरियड तो 65 मिलियन ईयर अगो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा history of evolution of plant. अब प्लांट का evolution कैसे हुआ, एनिमल का हमने evolution देखा, प्लांट का evolution कैसे हुआ वो जानते हैं। Some of the single celled organism appeared कब हुए, 2000 million year ago, had pigments. Pigments का मतलब क्लोरोफिल, ठीक है। To capture solar energy and release oxygen in the process of photosynthesis. Photosynthesis का प्रोसेस परफॉर्म करने के लिए ऑब्वियस सी बात है क्लोरोफिल उसी का काम कर रहा है। नेक्स्ट है bryophytes were the first plant to colonize the land. Important line है।
लैंड पे आने वाला या कॉलोनाइज करने वाला पहला प्लांट कौन सा है? तो वो है हमारे ब्रायोफाइट्स। ठीक, seaweeds and few plants exist around 320 माया। आज से लगभग 320 मिलियन ईयर अगो क्या पाए जा रहे थे? सीवीड्स, मतलब जो समुद्री पौधे थे वो, और कुछ प्लांट ऐसे जो जमीन पे भी सरवाइव करना जानते हो। About 200 million year ago giant ferns pteridophytes were present but they all fell up to form coal deposit slowly. अब आपका यहाँ से क्वेश्चन आता है, क्या हमें जो कोल पाई जाती है उनमें किसका फॉसिल प्रेजेंट होता है? तो मैक्सिमम फॉसिल प्रेजेंट होता है इन्हीं टेरिडोफाइट्स का। ठीक है, आपने 11th में पढ़ा भी होगा जब आप प्लांट किंगडम पढ़ रहे होगे कि इन्हीं जो आपके कोल का फॉर्मेशन हो रहा है उनमें अगर आप उनकी हिस्ट्री देखो तो वहाँ पे टेरिडोफाइट का सबसे ज़्यादा उस टाइम एरा चल रहा होगा। तो आपके जो कोल पाए जाते हैं वो फॉसिल पर्टिकुलरली होते हैं सिर्फ किसके? टेरिडोफाइट के, मैक्सिमम टेरिडोफाइट्स के होते हैं। तो आपको यहाँ पे दो चीज़ें याद रखना है। पहली लाइफ जो ओरिजिनेट हुई वो तो दो सौ मिलियन, सॉरी, दो हज़ार मिलियन ईयर पहले हुई है। पहला प्लांट कौन सा कॉलोनाइज हुआ है लैंड पे? ब्रायोफाइट। ठीक है, सी वीड्स वाले प्लांट कब एग्जिस्ट किए हैं? 320 मिलियन ईयर अगो। और 200 मिलियन ईयर पहले क्या पाए जा रहे थे हमारे? जायंट फर्न यानी टेरिडोफाइट्स। तीन पॉइंट आपका यहाँ पे इस पर्टिकुलर स्लाइड पे बन रहा है। ये है आपका वो पर्टिकुलर जो भी आपका चार्ट है, एनसीईआरटी का ही चार्ट है। अब आपसे यहाँ पे एक और क्वेश्चन पूछेगा, कौन किसका एंसेस्टर है, ठीक है, या कौन सा किसका लिंक है। तो लिंक की बेसिस पे ट्राइको क्लोरो, ठीक है, क्लोरो ट्रैक, क्लोरो ट्रैक निया सिलो, क्लोरो ट्रैक निया सिलो, ये आपको नाम याद रखने हैं। क्लोरो ट्रैक इनकी ये किसके बीच का लिंक है? हमारे ब्रायोफाइट्स का लिंक है। ठीक है, यानी यहाँ पे हमारे क्या आए थे बीच में? ब्रायोफाइट्स। ठीक, नेक्स्ट पार्ट क्या कह रहा है? निया और सिलो। तो ट्राइको के इनके बीच में क्या है, यानी ट्राइको और निया के बीच में क्या आए हैं हमारे, देख लो क्या आए हैं, absorbent lycopods and herbaceous lycopods, ये दो चीजें आई है, यानी एच और ए लाइकोपॉड, एच ए लाइकोपॉड, ये चीज आपको याद रखना है, एच कॉमा ए लाइकोपॉड्स। ये कब आए हैं या किनके बीच का लिंकेज है? ये राइनिया एंड ट्राइकोफाइट के बीच का लिंकेज है। सिंपली राहेनिया एंड सिलोफाइटॉन के बीच का लिंक है, बाकी जितने भी होंगे वो सारे को भेज देना। बाकी में क्या बच रहा है आपके, मोनोकॉट, डाइकॉट, जिम्नो, एनजीओ, ये सारे बच रहे हैं, इनको आप इनके बीच में भेज देना। तो आपको सिंपली यहाँ पे दो चीज़ों, तीन चीज़ों पे ध्यान देना है। ब्रायोफाइट किनके बीच का लिंकेज है, क्लोरोफाइटा और ट्रैकियोफाइट के, ठीक। अगर आपसे पूछे हर्बेशियस ल्यूकोपॉड और एब्सॉर्बेंट ल्यूकोपॉड किनके बीच का लिंकेज है, ये हमारे राहेनिया एंड ट्राइकोफाइट के बीच का। बस इतनी चीज़ें याद रखनी है। तो इस पर्टिकुलर स्लाइड पे अगर आपसे क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन के फॉर्म में सिर्फ तीन चीज़ें याद रखनी है। कौन सा किसका लिंकेज है, ये तो आपको ऐसे ही याद हो गया। पी एम सी, पी में कितने लोग हैं, वन टू थ्री फोर, चार लोग हैं, चार पीरियड्स आ रहे हैं। एम में कितने पीरियड आ रहे हैं, थ्री। सी में कितने पीरियड हैं, दो, तो फोर थ्री टू, इस फॉर्म में ये चल रहा है, ऐसे ही याद हो गया। अब नेक्स्ट चीज़ आपको जो याद करनी है वो क्या याद करनी है, कौन से किस टाइम में सबसे ज़्यादा पाए गए थे और कौन से कब किस टाइम में किसका लिंक है, वो याद रखना है। तो हमने बताया ट्रैकियोफाइट और क्लोरोफाइट किसके बीच का लिंक आ रहा है, हमारे ब्रायोफाइट्स का, ठीक है। Rhynia type plant and trichophyte ancestors किसके बीच के लिंक है हमारे, absorbent leucopod and herbaceous leucopods के। इसके अलावा बाकी जो चीज़ें हैं आपकी सिलोफाइटॉन एंड राहेनिया के बीच किसका लिंकेज है ये, तो आपको बाकी जितनी भी चीज़ें बच रही हैं, ठीक है, डाइकॉट, एंजियोस्पर्म, मोनोकॉट, जिम्नोस्पर्म, इन सारे को आप इसमें भेज देना, ठीक। क्वेश्चन सॉल्व करने का समझ में आ गया। तीन चीज़ें सिर्फ आपको इस पर फोकस रखनी है, बाकी चीज़ जो बच रही है आपको इनका एंसेस्टर बना देना है, इनके बीच का लिंक बना देना है। बात करते हैं हमारे क्वेश्चन की। तो हमने आज तक जो पढ़ा, अब आपका सिर्फ एक टॉपिक बचता है जिसमें आपको पढ़ना है कि ह्यूमन का evolution कैसे हुआ। तो ये हम एक अलग स्लाइड पे पढ़ेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है, प्लांट और एनिमल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे ह्यूमन का। तो ह्यूमन के लिए उसमें भी ट्रिक्स हैं, बहुत अच्छी अच्छी ट्रिक्स हैं, एक बार में याद होगा, परेशान नहीं होना है, ठीक। बात करें अगर क्वेश्चन की, the force that initiate evolution is, evolution किसके वजह से हो रहा है, तो हमारा variation, mutation, extinction and adaptation. आज ही बात किया हमने कि मेन कॉज ऑफ evolution हमारा क्या होता है, म्यूटेशन, ठीक है, आज ही बात किया हमने। नेक्स्ट है हमारा question two, the earliest geological time periods amongst the following is. सबसे नीचे क्या पाया जा रहा था, जहां पे सिनेप्सिड आए थे वहां पे क्या, कौन सा पीरियड चल रहा था, कार्बोनिफेरस, ठीक है, सॉरी कार्बेनियन पीरियड। तो कार्बेनियन, प्राइमियम, जुरासिक, क्वाटरनरी तो नहीं था, कौन सा था, कार्बेरियन पीरियड, ठीक है। अगर इस पे आपको डाउट हो रहा है तो एक बार देख भी लो।
कार्बेरियन पीरियड क्या था, सबसे लास्ट में आ रहा था, ठीक है। प्राइमियम भी सबसे पहले है, टर्शरी क्यूटेनरी भी सबसे लास्ट में क्या है हमारा, कार्बोनिफेरस, और इसी को कार्बेरियन पीरियड भी कहा जाता है। तो उसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा क्या कहता है, the primordial soup is a set of hypothetical condition. Oparin and Haldane ने एक डिस्कवरी की थी, इसका आंसर क्या था, ओपरेन ही है, जिन्होंने किसके प्रीमोर्डियल सूप के सेट में, वही जो हमारे हाल्डेन साहब ने कराया था एक्सपेरिमेंट कंडक्ट, उसके फॉर्म में ये पर्टिकुलर क्वेश्चन बनाया। नेक्स्ट है हमारा when did dinosaur died off, यानी कब एक्सटिंक्ट हुए थे, तो 65 मिलियन ईयर अगो, ये हमारे एनसीईआरटी का लाइन है। तो हमारे क्वेश्चन की वैल्यू 101, 105.1 नहीं, गलत है, 65.5 मिलियन ईयर अगो सही है, क्योंकि यहाँ पे एक्सटिंक्ट नहीं बोल रहा है, यहाँ पे क्या बोल रहा है, डाइड ऑफ, डाइड ऑफ यानी मरना शुरू हुए थे, ठीक है। तो ये आंसर हमारा सही है। 75.5 मिलियन गलत है, नन ऑफ द एबव भी गलत है, ठीक है, क्योंकि सबसे यहाँ पे अगर बोलता है कि एक्सटिंक्ट तो यहाँ पे एक्यूरेट वैल्यू 65 उसे लिखनी पड़ती, लेकिन डाइड ऑफ का मतलब मरना कब से शुरू हुए थे, एक्सटिंक्शन का मतलब मरना शुरू करेंगे यानी इनकी पूरी की पूरी स्पीसीज खत्म हो गई। तो मरना कब से शुरू किए, अप्रॉक्स 65.5 मिलियन ईयर अगो। अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है blank was disconsidered as the missing link between reptiles and birds. इसकी बात हमने कल की क्लास में कही थी कि जो हमारे रेप्टाइल्स और बर्ड्स के बीच का लिंकेज है वो है हमारे आर्कियोपेट्रिक्स, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनके पास टेल लाइक स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट था और उनके पास विंग्स और बीक प्रेजेंट थी। टेल लाइक स्ट्रक्चर रेप्टाइल्स की खासियत होती है, बीक और विंग्स किसकी खासियत है, बर्ड्स की। तो इसलिए ये किसके बीच का लिंक है, रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स के बीच का लिंकेज है। और इसी के साथ हमारे ये पर्टिकुलर टॉपिक यहीं ख़त्म होता है, जिसमें हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन किया है आज प्लांट के बारे में, एनिमल का evolution कैसे हुआ, इनवर्टिब्रेट्स कैसे आए, कब किस टाइम पीरियड में किनका सबसे पीक पे थे, कौन से एक्सटिंक्ट होना शुरू हुए हैं, बहुत सारे टाइप्स के यहाँ पे क्वेश्चन। तो आपकी जो लास्ट की तीन चार स्लाइड थी जिसमें आपको evolution पढ़ना है एनिमल्स का, प्लांट्स का, इनवर्टिब्रेट्स का, वो पॉइंट आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट है वो क्या है, नेचुरल सिलेक्शन के टाइप।
जेनेटिक इक्विलिब्रियम के पांच सबसे इफेक्टिव फैक्टर कौन से थे वो आपको याद होना चाहिए, जिसमें आपने जीन माइग्रेशन या जीन फ्लो के बारे में पढ़ा, जेनेटिक ड्रिफ्ट के बारे में पढ़ा, recombination, mutation and natural selection के बारे में पढ़ा था। ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो इंपॉर्टेंट पार्ट है जहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं, बनने के हाई लेवल पे चांसेस होते हैं। बाकी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं पढ़ी हुई है तो उसमें नहीं उलझना है। जो चीज़ें नई नहीं लग रही वहाँ से कई बार क्वेश्चन रिपीटेड फॉर्म में आप, आप कभी पीवाईक्यू वगैरह चेक करो या इनके जब मॉडल पेपर आप सॉल्व करोगे तो वहाँ पे देखोगे मोस्ट क्वेश्चन इन्हीं पार्ट से बनते हैं। ठीक है, तो हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जिसमें हमें बात करनी है evolution in the term of human, कि ह्यूमन में कैसे evolution हुआ। और बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो इस पर्टिकुलर हमने कुछ क्वेश्चन, कुछ ही पाँच दस क्वेश्चन ही सॉल्व कराए अब तक, लेकिन कल की क्लास में इंपॉर्टेंट इसीलिए क्योंकि हम मैक्सिमम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। ठीक, तो मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।